ऑलराइट गाइस, तो क्या हालचाल, कैसे हो आप सब। वीडियो का थंबनेल और टाइटल देख के आप सभी को समझ में आ गया होगा कि ये वीडियो होने वाला है Water Heater यानी Geyser के बारे में। तो फटाफट आप सभी को दिखा दूं कि भाई मैंने यहाँ पे Crompton के इस पर्टिकुलर मॉडल को लिया है जिसका नाम है Crompton Rapid Jet. और भाई क्यों मैंने इस ब्रांड के यानी Crompton के इस पर्टिकुलर मॉडल को यहाँ पे परचेस किया है, इसमें क्या क्या चीजें अच्छी है, क्या कुछ आपको देखने मिलता है, इसके unboxing करेंगे, बॉक्स के अंदर क्या क्या है सब कुछ आप सभी को अच्छे से दिखाऊंगा, इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस आप सभी को बताऊंगा और साथ में भाई इंस्टॉल होने के बाद में जो इसका परफॉर्मेंस है वाटर हीटिंग को लेके वो कैसा है, सब कुछ आप सभी को अच्छे से और डिटेल में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी फर्स्ट टाइम Geyser इंस्टॉल करने जा रहे हैं और जानना चाहते हैं कि Crompton के इस पर्टिकुलर मॉडल का परफॉर्मेंस कैसा है, then make sure video को एंड तक देखते रहना, साथ में इस वीडियो को लाइक कर देना। और सबसे पहले आप स्टार्ट करते हैं Crompton के इस Water Heater के unboxing से। ऑलराइट गाइस, तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल बॉक्स देखने मिल जाएगा इस Water Heater का और फ्रंट साइड में आपको यहाँ पे इसका फोटो बना हुआ दिखाई दे जाएगा। फाइव लीटर कैपेसिटी को मैंने यहाँ पे लिया है और साथ में भाई थ्री किलोवाट पावर वाटेज आपको इसमें देखने मिल जाएगा। साथ में इस प्रोडक्ट पे आपको टू इयर्स की वारंटी तो देखने मिलेगी, लेकिन इसके टैंक पे आपको फाइव इयर्स की वारंटी देखने मिल जाती है। इसके अलावा फीचर वाइज काफी तगड़ा तो है ही, लेकिन आप में से काफी लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि भाई मैंने यहाँ पे Crompton को ही क्यों चूज किया। तो वेल मैं आप सभी को बता दूं कि जब भी बात आती है इंडिया में Water Heater की तो Crompton उनमें सबसे बड़ा नाम निकल के आता है और भाई तीस सालों से Crompton इस गेम में है और इतने नहीं, Crompton यहाँ पे होल्ड करता है BSI certificate for instant geyser और साथ में BEE certificate for storage geyser. और साथ में जब भी बात आती है Water Heater की तो भाई Crompton के आपको पे वाइड रेंज प्रोडक्ट देखने मिल जाएंगे आपके घर के लिए भी और साथ में बिजनेस के लिए भी। इनमें आपको टॉप नॉच परफॉर्मेंस तो देखने मिलता है, लेकिन साथ में इनकी ड्यूरेबिलिटी भी काफी अच्छी होती है। ऑलराइट, तो काफी कुछ मैंने आप सभी को इसके बारे में बता दिया। अब फटाफट इसके unboxing करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या क्या देखने मिलता है जब भी आप इसे ऑर्डर करेंगे तो। अब क्योंकि फाइव लीटर वाला है तो उसका बॉक्स भी थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं भाई कि क्या कुछ इसके अंदर देखने मिल जाता है Geyser के साथ साथ में। ओके, तो ओपन करते साथ ही सबसे पहले तो भाई ये रहा स्क्रू, जैसे कि मैं आप सभी को दिखा दूं। ओके गाइस, तो काफी मिनिमल डिजाइन है भाई, मैं आप सभी को दिखाऊंगा एंड that's it. इतना ही आपको यहाँ पे बॉक्स के अंदर देखने मिलेगा। इसके अलावा बॉक्स के अंदर आपको यूजर मैनुअल और वारंटी कार्ड भी देखने मिल जाता है। बाकी गाइस ये रहा हमारा Water Heater, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी प्लेन एंड काफी मिनिमल सा डिजाइन देखने मिल जाएगा। चारों तरफ से ये पैक है, साथ में टॉप में आपको फ्रंट साइड में Crompton की ब्रांडिंग और बॉटम में आपको एलईडी इंडिकेशन लाइट देखने मिल जाएगा। जब भी पानी गर्म वगैरह हो जाएगा तो इसके बारे में अच्छे से बताएंगे। और साथ में बॉटम पार्ट में आपको यहाँ पे एक रीसेट बटन देखने मिल जाएगा और बाकी ये दो प्लग्स देखने मिल जाएंगे इन्हें इंस्टॉल करने के लिए। और साथ में भाई ये पावर कॉर्ड आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का देखने मिल जाएगा। केबल की क्वालिटी काफी बढ़िया है, हाई क्वालिटी का आपको यहाँ पे केबल देखने मिल जाता है। और इसके अलावा जैसे मैंने आपको बोला स्क्रूज आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा इसे इंस्टॉल करने के लिए। वैसे ये जो फाइव लीटर की कैपेसिटी है दिखने में काफी बड़ा तो ये लग रहा है, लेकिन भाई जो इसका वेट है वो बहुत ज्यादा भारी नहीं है। एक हाथ से मैंने इसे आराम से उठा लिया तो आप समझ सकते हैं। वेट भी काफी अच्छे से यहाँ पे बैलेंस किया गया है। और भाई इसे काम करते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं और इंस्टॉल करने के बाद में भाई आपको इसके सारे फीचर्स अच्छे से बताऊंगा और साथ ही जो इसका परफॉर्मेंस है वो कैसा है वो सारी चीजें टेस्ट करके बताऊंगा कि भाई पानी कितना जल्दी गर्म हो जाता है, कैसा परफॉर्मेंस है और दो चार दिन यूज कर लूं मैं, फिर आप सभी को मेरा फीडबैक देता हूं और बताता हूं कि क्या आप सभी को इसे बाय करना चाहिए या फिर नहीं। ओके गाइस, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंस्टॉलेशन की बात कर लेते हैं। इंस्टॉलेशन काफी ज्यादा ईजी था, यानी अगर आप थोड़े बहुत नॉलेजेबल पर्सन हो तो इतना ईजी कि आप खुद भी इसे कर सकते हो। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि ये काम आप एक एक्सपर्ट पे छोड़ दीजिए और किसी भी प्लम्बर या फिर टेक्नीशियन को पकड़ के आप कुछ ही देर में ये काम करा सकते हैं। और मेरे केस में तो भाई काफी स्मूथली काफी अच्छे से ये हो गया था। हालांकि इन पाइप को फिट करने के लिए मुझे अलग से इन्हें परचेस करना पड़ा था। ऑलराइट, तो काफी टाइम हो गया इसे इंस्टॉल किया हुआ, इंस्टॉलेशन अच्छे से हो गया था और काफी टाइम से मैं इसे यूज भी कर रहा हूँ। और एक चीज तो कहना चाहूंगा, जैसे इस मॉडल का नाम है Rapid Jet, और क्योंकि एक Instant Water Heater है तो भाई जो इसका वाटर हीटिंग है वो बहुत ही इंस्टेंट है और बहुत ही सिंपल है इसे यूज करना। आपको सिंपली प्लग को ऑन करना है और थोड़ा सा वेट करना है, with in one to two minute ये इंस्टेंटली वाटर को हीट कर देता है और कंटिन्यूसली आपको गर्म पानी प्रोवाइड करता है। और ये सूटेबल है आपके बाथरूम के साथ साथ आपके किचन के लिए भी। और साथ ही इस Geyser में आपको हाई ग्रेड टैंक देखने मिलता है। अब सिंपल वर्ड्स में समझाऊं तो इसमें आपको 304 लीटर का एक हाई ग्रेड वेल्डेड टैंक देखने मिलता है, जिसकी वजह से चांसेस ऑफ लीकेज बहुत ही कम हो जाता है और साथ में जो उसकी लाइफ है वो भी बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस Geyser में आपको 3 किलोवाट का पावरफुल हीटिंग एलिमेंट देखने मिलता है, जिसकी वजह से पानी बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, इंस्टेंट आपको हॉट वाटर मिलता है और साथ में कंटिन्यूसली आपको हॉट वाटर प्रोवाइड करता है ये Geyser. और मेरे लिए तो ये बहुत ही परफेक्ट चीज है, जब भी मुझे गर्म पानी चाहिए सिंपली ऑन कर दीजिए और विद इन वन टू मिनट आपको यहाँ पे अच्छा खासा गर्म पानी देखने मिल जाएगा। साथ ही में जो इसका बॉडी है वो रस्ट प्रूफ है, यानी जो प्लास्टिक का मटेरियल यहाँ पे यूज किया गया इसे बनाने के लिए वो रस्ट प्रूफ है, जो कि Rapid Jet फैमिली का पार्ट है और इसे 8 लाख से ज्यादा यूजर्स ट्रस्ट करते हैं अक्रॉस इंडिया। और Geyser में आपको बॉटम में दो लाइट्स देखने मिल जाते हैं, रेड एंड ग्रीन। और इनमें से ये जो ग्रीन वाला लाइट है, जैसे ये ऑन होता है that's mean आपके लिए परफेक्ट हॉट वाटर यहाँ पे रेडी टू यूज हो गया है। और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग बताया कि Crompton को मैंने इसलिए चूज किया क्योंकि यहाँ पे एडवांस सेफ्टी देखने मिल जाता है। और भाई Geyser के मामले में अगर आपको एडवांस सेफ्टी देखने मिले तो क्यों ना आंख बंद करके ऐसे ब्रांड पे ट्रस्ट किया जाए। तो अगर बात करूं इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की तो इसमें भी आपको एडवांस सेफ्टी देखने मिल जाता है और ब्रांड का भी यही कहना है कि सेफ्टी इनकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। और ये पर्टिकुलर Rapid Jet 5 लीटर का जो Geyser है वो आता है 4 लेयर के सेफ्टी के साथ में, जिसमें आपको capillary thermostat, automatic thermal cut off, pressure release valve और साथ ही फ्यूजेबल प्लग देखने मिलता है, जो कि मेक श्योर करता है कि सेफ्टी यहाँ पे एकदम बढ़िया हो। और इसके अलावा इस Geyser में आपको एंटी साइफन प्रोटेक्शन भी देखने मिल जाता है, जो कि पानी के बैक फ्लो को रोकता है, हीटिंग एलिमेंट को ड्राई हीटिंग से बचाता है और इसके साथ में आप यहाँ पे हायर कैपेसिटी में Instant Geyser का मजा ले सकते हैं। और इन सभी के साथ में दिखने में ये बहुत ही मिनिमल लगता है और क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं जो मेरा बाथरूम था वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे काफी अच्छे से आ गया, काफी एलिगेंट दिखता है, क्लीन है, मिनिमल है। सिंपली आपको ऑन करना है वाटर हीट होने के लिए और आपको यहाँ पे एलईडी इंडिकेशन लाइट भी देखने मिल जाता है। तो इन शॉर्ट समरी बताऊं तो मैंने यहाँ पे Crompton के इस rapid jet 5 litre instant water heater को इसलिए लिया क्योंकि इसमें आपको इंस्टेंटली 1-2 मिनट में आपको यहाँ पे हॉट वाटर देखने मिल जाता है। इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफी अच्छी है और साथ में safety wise top notch safety आपको यहाँ पे प्रोवाइड करता है। और बेसिकली एक अच्छे Geyser में जितने भी खासियत होनी चाहिए वो सारी चीजें आपको पे Crompton के इस Geyser में आपको देखने मिल जाती है। सो गाइस होपफुली आप सभी के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा और आप सभी को इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर सारी चीजें समझ में आ गई होगी। और एक चीज मैं यहाँ पे और बताना चाहूंगा कि मेरे पास यहाँ पे 5 लीटर की कैपेसिटी, इसका एक छोटा भाई भी है जिसकी कैपेसिटी इससे कम है, तो अगर आपको छोटा साइज चाहिए तो आप उस पर्टिकुलर मॉडल के लिए जा सकते हैं। और इन दोनों का डायरेक्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन देखने मिल जाएगा, जहां से क्लिक करके डायरेक्टली आप इन प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं। और क्योंकि भाई Geyser की बात है तो एक ऐसे ब्रांड के लिए जाए जहां पे आपको थर्टी ईयर की लेगेसी देखने मिल जाती है, लोगों का इतने सालों से ट्रस्ट है और साथ में जो प्रोडक्ट है वो भी अपने आप में काफी दमदार है। तो भाई अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं लिंक आपको बायो में देखने मिल जाएगा। बाकी अगर आपको कोई डाउट है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर तो मेक श्योर नीचे कमेंट कीजिए, मैं उन सभी का आंसर करूंगा। बाकी आप सभी को ये Water Heater कैसा लगा, ये Geyser कैसा लगा, नीचे कमेंट करके जो बताना। और साथ में मैं ऐसे स्मार्ट गैजेट्स एंड प्रोडक्ट का वीडियो लेके आता रहता हूं, तो अगर आपको ऐसे और वीडियोस देखना है देन मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करने के साथ साथ ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। और मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।